चटपटा और बहुत ही टेस्टी आलू मसाला की रेसिपी बनाते हैं। रेसिपी बहुत ही सिंपल है, मिनटों में बनाकर ये chatpata aloo masala आप सर्व कर सकते हैं। छोटे-छोटे आलू लिए हैं मैंने आधा किलो, इन्हें हम बॉईल कर लेते हैं पहले। तो प्रेशर कुकर में डाल लेंगे, पानी डाल लेते हैं इसमें, नमक भी ऐड कर लेते हैं आधा चम्मच और ढक्कन लगाकर हम इसे प्रेशर कुक कर लेते हैं एक सीटी आने तक। आलू पक रहा है तब तक हम बना लेते हैं मसाला। मसालों को रोस्ट करना है तो पैन में डालेंगे एक बड़ा चम्मच ज़ीरा, आधा चम्मच डालते हैं काली मिर्च, एक बड़ा चम्मच है धनिया, एक छोटा चम्मच डाल लेते हैं सरसों के दाने। इन मसालों को रोस्ट करेंगे, सौंधी से इसमें खुशबू आ जाए और हल्का सा इस पर गोल्डन कलर चढ़ने लगे। इसके बाद हम फ्लेम को बंद करेंगे, मसालों को ठंडा कर लेते हैं और इसे डाल देंगे ग्राइंडिंग जार में। मसाले को अच्छी तरह से पीस लेते हैं, बारीक सा इसका पाउडर बनाएंगे और इसे रखते हैं साइड में आलू में डालने के लिए। अब आलू की तरफ आते हैं। आलू पक चुका है, आलू के ऊपर से छिलके निकाल कर इन्हें रेडी रखते हैं। अब आलू मसाला बनाने के लिए कढ़ाई में मैं ले रही हूँ तीन बड़े चम्मच तेल। इसमें डालेंगे चार सूखी लाल मिर्च, लहसुन है बारीक चॉप किया हुआ एक बड़ा चम्मच, थोड़े से इसमें करी पत्ता भी डाल लेते हैं। चलाते हुए ये मसाले को मीडियम फ्लेम पर पकाते हैं इसके चटक जाने तक। इसके बाद हमें इसमें डाल देना है आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे तीखी वाली लाल मिर्च का पाउडर और आधा ही चम्मच डालते हैं कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर, जिससे कलर बहुत अच्छा आ जाएगा आलू के ऊपर। पाउडर मसालों को तेल में मीडियम फ्लेम पर एक बार चला लेते हैं। इस तरह से पाउडर मसालों का कच्चापन चला जाएगा। अब डाल लेना है इसमें उबले हुए आलू। आलू को मसालों के साथ पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और इसके बाद हमें रोस्ट किया हुआ सारा पाउडर मसाला डाल लेना है। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर लेंगे और अब आलू को सारे मसालों के साथ हमें मिक्स करते जाना है मीडियम फ्लेम पर। मसाले आलू पर अच्छी तरह से चढ़ जाएं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते, आधे नींबू का रस इस पर निचोड़ लेते हैं या फिर आप इमली का पानी डाल लीजिए या इस पर अमचूर पाउडर भी आप डाल सकते हैं। तो फिर से एक बार मैंने सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है मीडियम फ्लेम पर और फ्लेम को बंद कर देंगे। चटपटा मज़ेदार मसालेदार आलू बनकर रेडी हो गया है। ये रेसिपी इतनी टेस्टी बनती है कि आप इसे एक बार नहीं बार-बार बनाकर खाना चाहेंगे। चटपटे आलू को चाहें तो आप इसी तरह से सर्व कर लें या फिर रोटी, पराठा, दाल चावल, खिचड़ी के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं।